जिसका नाम है, आपने सुना होगा, हियरिंग BREUER REFLEX। ध्यान से देखना, हियरिंग BREUER REFLEX। पहला क्वेश्चन तो यही है कि हियरिंग BREUER REFLEX किससे संबंधित है? श्वसन से संबंधित है, ब्रीदिंग से संबंधित है। क्लियर है बात? और ये एक सुरक्षात्मक, देखिए ये एक सुरक्षात्मक प्रतिवर्ती क्रिया है। ध्यान से देखना भाई, हियरिंग BREUER REFLEX ये एक प्रोटेक्टिव REFLEX ACTION है। कैसे वर्क करेगी ये मैं आपको अभी बताता हूं। हियरिंग BREUER REFLEX किससे संबंधित है? ब्रीदिंग या श्वसन से, और ये एक सुरक्षात्मक प्रतिवर्ती क्रिया है। होता क्या है कि जब आप सांस अंदर ले रहे हैं, इंस्पायरेशन या अंतःश्वसन कर रहे हैं, उस समय क्या होगा? अंतःश्वसन के समय जो एयर एल्वियोलाई है, वायु कुपिका, एयर एल्वियोलाई या वायु कुपिका, या एक और वर्ड है BRONCHIOLE। आप इंस्पायरेशन या अंतःश्वसन कर रहे हैं, क्या होगा? मान लीजिए अंतःश्वसन होता ही रहे तो वायु कुपिका और BRONCHIOLE ऐसा नहीं हो जाए ये फट जाए, ये रैप्चर हो जाए, ये इनको कोई नुकसान हो जाए। इससे बचने के लिए एक प्रॉपर समय के बाद इंस्पायरेशन या अंतःश्वसन अपने आप बंद हो जाना चाहिए। इन वायु कुपिका या BRONCHIOLE के अंदर स्ट्रेच रिसेप्टर होते हैं। स्ट्रेच रिसेप्टर, ध्यान से देखना भाई, जब अंतःश्वसन हो रहा है तो वायु कुपिका या ब्रोंकियोल ये फैलेगी और एक लिमिट के बाद इसके अंदर स्ट्रेच रिसेप्टर होंगे और ये इसके अंदर जो स्ट्रेच रिसेप्टर है यहाँ से सूचना कहाँ तक पहुँच जाएगी? VAGUS NERVE, जिसके बारे में अभी हम बात कर रहे हैं, वेगस क्रेनियल नर्व। और ये वेगस क्रेनियल नर्व सूचना को किसमें पहुँचा देगी? पॉन्स के PNUMOTAXIC CENTER में। और ये PNUMOTAXIC CENTER आप याद कीजिए डीआरसी को इनिबिट करता है और ये डीआरसी अंतःश्वसन की प्रक्रिया को रोक देगा। यही है हियरिंग BREUER REFLEX। ज्यादा लंबे समय तक अंतःश्वसन या इंस्पायरेशन के कारण हमारे लंग्स में उपस्थित एल्वियोलाई और BRONCHIOLE की भित्ति को, वॉल को नुकसान नहीं हो जाए, इससे बचने के लिए एक प्रोटेक्टिव REFLEX ACTION काम करता है, इसे कहते हैं हियरिंग BREUER REFLEX। ये कैसे काम करता है ये देख लीजिए, चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, देख लीजिए। क्लियर है बात? आगे देखते हैं। हियरिंग BREUER REFLEX, ये ट्रेकिया, ये आगे ब्रोंकस, थोड़ी देर के लिए आगे ये मान लीजिए BRONCHIOLE, और ये लास्ट में वायु कुपी। केवल रफ वर्क समझाने के लिए मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। मान लीजिए यहाँ से वायु अंदर आई, इसी को क्या कहा जाएगा? अंतःश्वसन। लेकिन कितना अंतःश्वसन करना है, कितना इंस्पायरेशन करना है, वायु जब यहाँ पर अंदर आ जाएगी, इसकी भित्ति के अंदर ये है वायु कुपिका, air alveoli, देख लीजिए।
और इसको मैं कह रहा हूं bronchiole. क्लियर है? इन दोनों की वॉल में, भित्ति में, ये मान लीजिए यहां पर ये मैंने रेड कलर से बना दिए हैं, स्ट्रेच रिसेप्टर पाए जाते हैं। कौन से रिसेप्टर? Stretch receptor. तो जब अंतःश्वसन ज्यादा होगा, वायु ज्यादा अंदर प्रवेश कर जाएगी, तो ये सूचना स्ट्रेच रिसेप्टर के पास पहुंच जाएगी और ये स्ट्रेच रिसेप्टर से सूचना दसवें नंबर वाली cranial nerve, vagus cranial nerve द्वारा कहां पहुंच जाएगी? PNUMOTAXIC CENTER में। कौन से सेंटर में? PNUMOTAXIC CENTER. और ये PNUMOTAXIC CENTER कहां पाया जाएगा? पॉन्स के अंदर। और याद करो, PNUMOTAXIC CENTER किसको इनिबिट करता है? डीआरसी को। ये PNUMOTAXIC CENTER किसको सूचना भेज देगा? डीआरसी, dorsal rhythm centre. ये कहां पाया जाता है? मेड्यूला में। और मैं आपको कह चुका हूं, पॉन्स में जो सेंटर है वो मेड्यूला में पाए जाने वाले सेंटर को कंट्रोल करते हैं। और ये PNUMOTAXIC CENTER इस डीआरसी को क्या करता था? इनिबिट करता था, संदमित। तो फिर ये डीआरसी इस अंतःश्वसन की प्रक्रिया को क्या कर देगा? रोक देता है। ये अपने आप होता है और इसी प्रोसेस को क्या कहा जाता है? हियरिंग BREUER REFLEX. क्लियर है बात? हियरिंग BREUER REFLEX. ध्यान से देख लीजिए दोस्तों, एक एक बात मैं आपको क्लियरिटी के साथ बताते हुए जा रहा हूं। अगर आपने वीडियोज बहुत अच्छे से पढ़े तो फिर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली। एक छोटी सी बात, अगर ये PNUMOTAXIC CENTER जल्दी जल्दी सूचनाएं दे तीव्र गति से, या अगर ये स्लो धीमी गति से सूचनाएं दे, अगर ये PNUMOTAXIC CENTER डीआरसी को फास्ट या तेज गति से सूचनाएँ दें तो श्वसन तीव्र व उथला हो जाएगा, जल्दी जल्दी सांस लेने लग जाएँगे ऐसे। और अगर ये धीमी गति से सूचना दे तो श्वसन धीमा व गहरा हो जाएगा। ये भी कई बार पूछ लिया जाता है, छोटी सी बात है। अगर PNUMOTAXIC CENTER से सूचनाएँ तेज गति से फास्ट जाएगी तो श्वसन तीव्र और उथला, और धीमी जाएगी तो श्वसन धीमा और गहरा। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने क्या-क्या बात कर लिया है, ब्रीदिंग का रेगुलेशन जिसमें न्यूरल कंट्रोल और केमिकल कंट्रोल, केमिकल कंट्रोल और इन सब में अगर आप ध्यान से देखेंगे हियरिंग BREUER REFLEX में, तो श्वसन से जुड़ी हुई जो क्रेनियल नर्व है वो दसवें नंबर वाली क्रेनियल नर्व है। तो इसी से जोड़कर हमने सभी क्रेनियल नर्व के नाम, सबसे लंबी क्रेनियल नर्व है वेगस जो डायफ्राम को क्रॉस करती है, लेकिन सबसे बड़ी लार्जेस्ट क्रेनियल नर्व है ट्राइजेमिनल जो पाँचवें नंबर की है। और हियरिंग BREUER REFLEX जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इन सारे तथ्यों के बारे में जानकारी मैंने आपको बता दी है। पूरे वीडियो को आप ध्यान से देखें, अच्छे से समझें और इसके नोट्स बनाएँ। थैंक यू, धन्यवाद।